goutam buddha का जीवन एक प्रेरणादायक कहानी है। वे नेपाल के लुम्बिनी नगर में जन्मे थे और उनका नाम सिद्धार्थ था। सिद्धार्थ की आत्मा में जागरूकता हुई जब उन्होंने दुख और संसार के असलीता को समझा। एक दिन सिद्धार्थ ने अपने पैदा होने के बाद के जीवन की अद्वितीयता की खोज में निकलने का निर्णय किया। उन्होंने सार्वजनिक जीवन को त्याग कर एक साधु की तरह वनवास में जाने का निर्णय लिया। सिद्धार्थ ने बोधित होकर बुद्ध बने। उन्होंने दुनिया के दुखों का समाधान खोजने का संकल्प किया और अपना ज्ञान साझा करने का कारवां शुरू किया। बुद्ध ने अनेक उपदेश दिए जो जीवन को सरलता से जीने की मार्गदर्शन करते हैं। उनकी शिक्षाओं में दया, करुणा और शांति का संदेश है। उनकी प्रेरणा से ही buddhist और सद्गुणिता की प्राप्ति हो सकती है। goutam buddha की कहानी हमें यह सिखाती है कि जीवन में सच्ची सुख और शांति का मार्ग तंगियों, संघर्षों और सांसारिक आसक्तियों के पार ही मिलता है।